हेलो, आप सभी का Hindi Medium academy में स्वागत है। मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज इस वीडियो में हम देखेंगे गणित कक्षा दस की जो नई वाली NCERT है इसकी प्रश्नावली आठ दशमलव तीन के प्रश्न तीन का सॉल्यूशन।
लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Hindi medium से हैं और आपको विज्ञान कक्षा दस में कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप आरंभ बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इस बैच में मैं आपको कंप्लीट NCERT एक्सप्लेन करने वाला हूं, बेसिक से लेके एडवांस लेवल पे। और जो ये प्राइस है इस बैच का वो भी काफ़ी कम रखा है मैंने। इस बैच को लेने के लिए या फिर इसमें इनरोल करने के लिए आपको प्ले स्टोर से एक स्टडी ऐप डाउनलोड करना है या फिर आप वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हो। लिंक मैंने कमेंट में पिन कर दिया है। Thank you.
तो शुरुआत करते हैं इस प्रश्न की। देखो यहाँ पर जो ये प्रश्न है, यहाँ पे हमें सही विकल्प चुनने हैं। इसके चार अलग अलग हिस्से हैं। तो पहला हिस्सा देखते हैं। जो इसका पहला हिस्सा है, ठीक है, इसमें क्या बोला गया है? इसमें बोला गया है nine sec square A minus nine tan square A किसके बराबर होगा। तो यार देखो, यहाँ से अगर आप नौ कॉमन ले लो, ठीक है, अगर आप नौ कॉमन ले लो तो यहाँ से नौ कॉमन लिया, क्या बचा सेक स्क्वायर ए, माइनस में नौ कॉमन ले लिया, क्या बचेगा टेन स्क्वायर ए, ठीक है। तो ये तो अपने पास डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, sec square A minus tan square A कितना होता है वन, ठीक है। हमने फॉर्मूला पढ़ा हुआ है कि भैया sec square A minus tan square A सीधा सीधा किसके बराबर आता है वन के, ठीक है। ये फॉर्मूला हमने पढ़ा हुआ है। पिछले वीडियो में मैंने आपको जितने भी फॉर्मूले बताए थे सबके सब आपको याद होने चाहिए, तभी आप इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ से देखो कितना आ गया, नाइन इंटू वन करोगे कितना हो जाएगा नाइन। तो कौन सा ऑप्शन सही है यहाँ पे? ऑप्शन नाइन कौन है, बी, यानी कि ऑप्शन बी is correct, ठीक है। ये हो गया, ठीक है। अब इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ मैं आपको बता दूँ कि अगर आप हमारे दूसरे चैनल्स पे विजिट करना चाहते हैं तो यहाँ पे इस चैनल पे जो चैनल्स वाला सेक्शन है यहाँ पे आपको बाकी के चैनल्स के लिंक मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप उन पर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं इसके दूसरे हिस्से की। जो इसका दूसरा पार्ट है इसमें हमें देखो यहाँ पे one plus tan theta plus sec theta और यहाँ पे one plus cot theta minus cosec theta दिया गया है। ये किसके बराबर होगा ये पूछा गया है। तो पहले जो दिया गया एक बार मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है ठीक है। तो जो भी दिया था मैं यहाँ पे कॉपी कर लिया। देखो ट्रिग्नोमेट्री में जब आपको कुछ ना समझ में आए, कुछ अजीब सा लिखा हो, तो सबसे पहले जो आपका काम होता है वो ये होता है कि सबसे पहले आप सबको कॉस साइन में चेंज कर लो, ठीक है, क्योंकि कॉस और साइन में सब आसानी से चेंज हो जाते हैं। जैसे वन की जगह वन रहेगा प्लस टेन थीटा को हम लिख सकते हैं sine theta by cos theta. ये फॉर्मूला मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, ठीक है, कि टेन थीटा को हम क्या लिख सकते हैं sine theta by cos theta, और जो सेक थीटा है इसको हम लिख सकते हैं one divide by cos theta, ठीक। इस तरह से यहाँ पे वन प्लस कॉट थीटा को हम लिख सकते हैं cos theta divide by sine theta, और कॉसेक थीटा होता है one divide by sine theta, ठीक है। आप देखो यार इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन समझो, मतलब कुछ दिख नहीं रहा है तो वन समझो। अब यहाँ पे कॉस कॉस और वन का क्या एल सी एम होगा, देखो सेम चीज़ का तो एल सी एम वही आता है, कॉस कॉस मतलब कॉस ही रहेगा, वन के साथ करोगे तो कॉस ही आएगा, यानी नीचे कितना आ जाएगा इनका एल सी एम कॉस theta.
ठीक है, जब नीचे वन हो तो जो भी है यार कॉस थीटा वही ऊपर गुणा हो जाता है। ठीक है, यानी कॉस थीटा गुणा एक कॉस थीटा। दूसरी बात, जब ये दोनों चीज़ें सेम हो, ठीक है, तो जो भी ऊपर है वो सीधा नीचे उतार दो यार। ऊपर क्या है साइन थीटा, तो यहाँ जाएगा साइन थीटा। फिर से देखो ये दोनों चीज़ें सेम ही हैं तो मतलब जो भी ऊपर है वही आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से यहाँ पे आ जाओ, इसके नीचे एक है, साइन साइन एक, तो इसका साइन ही आ जाएगा। ठीक है, एक के साथ करोगे तो सीधी सी बात है साइन थीटा ही ऊपर जाके गुणा हो जाएगा। ये दोनों चीज़ें सेम है तो यहाँ से ऊपर जो भी है कॉस वही छाप दो। ये दोनों चीज़ें भी सेम है तो ऊपर जो भी है माइनस एक वही छाप दो। अब इसके बाद देखो इनको हमें गुणा करनी है, ब्रैकेट के बीच में क्या निशान है, मतलब गुणा है, कोई निशान नहीं दिख रहा, तो तो गुणा कैसे करोगे, देखो यार यहाँ पे आपको इसको देखना है, ये और ये देखो सेम चीज़ है ये। ठीक है, sine plus cos sine plus cos, ठीक है, आगे पीछे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Cos theta plus sine theta, cos theta plus sine theta, मतलब सेम चीज़ है। और ये भी देखो सेम है, इनके बीच में निशान अलग है, यहाँ प्लस है वहाँ माइनस है, यानी कि a plus b a minus b वाला फॉर्मूला लग जाएगा। A plus b a minus b क्या होता है, a square minus b square. ठीक है, तो यहाँ से ठीक है ए की जगह क्या आ जाएगा, cos theta plus sine theta. ठीक है, ये समझ लो ए की जगह आया तो ए का स्क्वायर माइनस बी की जगह कौन है, वन, यानी वन का square divide by cos theta into sine theta करोगे कॉस थीटा साइन थीटा आ जाएगा। अब यहाँ पे समझो यार दो चीज़ें प्लस में उसका स्क्वायर हो रहा है, यानी एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगा दो, जो कि होता है एक्स स्क्वायर, एक्स की जगह कॉस थीटा है, यहाँ से जाएगा cos square theta plus y square, y की जगह साइन थीटा है तो हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा प्लस में टू एक्स वाई यानी कि two cos theta into sine theta. ठीक है, ये ब्रैकेट ओपन कर दिया, माइनस में वन का स्क्वायर तो वन होता है, divide by cos theta sine theta. ठीक है, अब देखो हमने पिछली वीडियो में फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, cos square theta plus sine square theta होता है वन। ठीक है, cos square theta plus sine square theta की जगह कितना लिख दिया वन, प्लस जो भी यहाँ पर है two cos theta sine theta और माइनस वन ऐसे लिख दिया, नीचे जो भी है कॉस थीटा साइन थीटा ऐसे लिख दिया। ठीक है, हमने कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ किया है, आप चाहो तो लिख सकते हो। हमने यूज़ किया भैया sine square theta plus cos square theta जो होता है ये एक के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, एक के बराबर। ठीक है, तो इसकी जगह हमने एक लिख दिया। ठीक है, एक माइनस एक जीरो हो गया। ठीक है, ये चीज़ बची तो आप इसको काट सकते हो, साइन से साइन गया, कॉस से कॉस, कितना बच रहा है सिर्फ दो। ठीक, तो कौन सा ऑप्शन है यहाँ पर दो, ऑप्शन सी। तो यहाँ पर ये ऑप्शन करेक्ट है। ठीक, थर्ड हिस्सा देखो इसका, इसमें भी वही करेंगे यार, पहले जो भी है उतार लेते हैं। यहाँ पर क्या है, sec A plus tan A, एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में है वन माइनस साइन ए। तो इसमें भी पहले सबको साइन कॉस में बदल लो यार। सेक ए को मैं लिख सकता हूँ वन बाई कॉस ए, और टेन ए को लिखा जा सकता है, याद रखना, sine A by cos A. दूसरे ब्रैकेट में तो ठीक है सब, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद देखो दोनों का हर जो है वो सेम है, अंश हर, ठीक है। तो हर क्या है, दोनों का कॉस है। तो जब हर समान हो तब एल सी एम वगैरह की टेंशन मत लो, सीधा सीधा जो भी हर है वही एल सी एम हो जाता है, लिख दो, और ऊपर जो भी है सीधा सीधा वही आ जाता है, बीच में जो भी निशान है उसके साथ, ठीक है। ऐसा तभी करना है आपको जब हर समान हो, जो इसके नीचे है वही इसके नीचे हो, ठीक है। और यहाँ पे आ गया वन माइनस साइन ए। अब देखो यार, यहाँ पे अगर देखो तो ये a plus b a minus b जैसा दिख रहा है, तो a square minus b square हो जाएगा, यानी कि one square minus sine square A, और डिवाइड बाई क्या है, कॉस ए। अब देखो हमने फॉर्मूला पढ़ा हुआ है कि sine square A plus cos square A बराबर होता है एक के। तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, वन माइनस साइन स्क्वायर, यानी साइन स्क्वायर को अगर मैं उधर ले जाऊँ तो साइन स्क्वायर ए उधर गया, इधर क्या बचा, कॉस स्क्वायर ए। तो इसका मतलब है one minus sine square A की जगह लिखा जा सकता है कॉस स्क्वायर ए। तो one minus sine square A की जगह मैंने लिख दिया कॉस स्क्वायर ए, और नीचे क्या है, नीचे कॉस ए पहले से, ठीक है। तो कॉस से एक कॉस कट जाएगा यहाँ पे, वहाँ स्क्वायर है तो एक कॉस ए बच जाएगा, कॉस ए आया यहाँ पे, ठीक है। तो कॉस ए कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन डी, तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है। आखिरी हिस्सा देखो इसका, one plus tan square A, ठीक है। यहाँ पर क्या है, one plus tan square A और नीचे क्या है, one plus cot square A. देखो टेन को मैं लिख सकता हूँ sine A by cos A, तो टेन स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ sine square A by cos square A. इसी तरह से वन प्लस कॉट ए होता है cos A by sine A, तो कॉट स्क्वायर ए हो जाएगा कॉस का स्क्वायर डिवाइड बाई साइन का स्क्वायर। इसके बाद सॉल्व करोगे तो cos A square into one, यानी कि कॉस स्क्वायर ए, ऊपर पहले से साइन स्क्वायर ए है, डिवाइड बाई क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। तो यहाँ आ गया कॉस स्क्वायर ए। ऐसे ही नीचे देखें तो sine square A into one sine square A, plus cos square A divide by sine square A. ठीक है, अभी हमने देखा था कि भाई sine square A plus cos square A one होता है, और यहाँ पर भी देखो sine square A plus cos square A ये भी वन होता है, यानी दोनों वन हो जाएंगे। तो cos square A plus sine square A one लिख दिया, ये हो गया वन, उसके नीचे क्या बचा हुआ है cos square A divide by, फिर से sine square A plus cos square A one हो गया, नीचे क्या बचा हुआ है साइन स्क्वायर ए। ठीक है, तो देखो यहाँ पे जब भिन्न के नीचे भिन्न हो तो ऊपर वाले भिन्न ऐसे लिख दो, यानी कि one divide by cos square ऐसे रहेगा, इसको गुणा कर दो नीचे वाले भिन्न को पलट के, मतलब यहाँ पे वन ऊपर है साइन स्क्वायर नीचे है, तो इसको हम करेंगे साइन स्क्वायर ए ऊपर और वन नीचे। ठीक है, sine square A into one हो गया sine square A, cos square into one हो गया कॉस स्क्वायर ए। हमें पता है sine theta divide by cos theta tan theta होता है, तो मतलब ये टेन ए आ जाएगा, क्योंकि स्क्वायर भी है तो लगा दो, यानी टेन स्क्वायर ए। तो टेन स्क्वायर ए कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन डी। तो इसका भी सही ऑप्शन क्या है, ऑप्शन डी। ठीक, तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में, इस वीडियो को देखने के लिए thank you.